Hello friends, welcome to my channel madhu's kitchen में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बिना कड़वाहट के मसालेदार भरवा करेले की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होते हैं और हेल्दी भी होते हैं और बनाने में भी बहुत ही ज़्यादा आसान होते हैं। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इन्हें बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये 250 ग्राम Karele लिए हैं और Karele को मैंने यहाँ पर अच्छे से क्लीन एंड वॉश कर लिया है। Karele में देखिएगा इस तरीके से छोटे छोटे गड्ढे होते हैं, इनके अंदर मिट्टी रहती है, तो इनको हमें अच्छे से साफ करना है। तो यहाँ पर हमने इनको बहुत ही अच्छे तरीके से साफ कर लिया है। तो यहाँ पर देखिएगा सबसे पहले हम सभी करेलों को छील लेंगे। तो इस तरीके से देखिएगा चाकू की हेल्प से हम करेलों को छीलेंगे। इनके जो ऊपर की स्किन है उसको हमें देखिएगा इस तरीके से हटाना है। ये पिलर की हेल्प से नहीं, इनको हम चाकू की हेल्प से ही छीलेंगे। इस तरीके से हम सभी करेलों को छील लेंगे। ये देखिएगा तो Karele के ऊपर जो ये स्किन है इसको हमें बहुत ही अच्छी तरीके से छीलना है, क्योंकि ये जो स्किन है इसका यूज भी हम करेलों में करेंगे, तो इसलिए इन्हें हमें बहुत ही अच्छी तरीके से छीलना है और बहुत ही अच्छी तरीके से साफ करना है। तो यहाँ पर देखिएगा हमने Karele को बहुत ही अच्छी तरीके से छील लिया है। ये देखिएगा इसकी पूरी स्किन को हमने उतार दिया है। और अब देखिएगा जो इसके आगे और पीछे का पार्ट है इसको हम थोड़ा थोड़ा इस तरीके से काट देंगे दोनों साइड से, और बाकी के Karele को भी हम ऐसे ही तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा हमने सभी Karele को बहुत ही अच्छी तरीके से छील लिया है और इसके जो ऊपर वाला पार्ट है इसको भी हमने अलग कर दिया है। और अब देखिए करेलों में हमें इस तरीके से चीरा लगाना है। तो यहाँ पर Karele में हम लंबा लंबा चीरा लगा लेंगे और दोनों साइड से हमें थोड़ी थोड़ी जगह छोड़कर इसमें चीरा लगाना है। ये देखिएगा इस तरीके से हमने इसमें चीरा लगा लिया है। और ये जो देखिएगा Karele के अंदर वाला जो पार्ट है, जो बीज वाला पार्ट है, इनको भी हमें निकालना है। तो चलिए इनको भी हम निकाल लेते हैं। सारे करेले से हम इसी तरीके से सारे बीजों को निकाल लेंगे। अगर Karele में बीज नहीं है, बीज बिल्कुल सॉफ्ट हैं तो उनको हम नहीं निकालेंगे। अगर टाइट बीज हैं तो उनको हम सभी को निकाल लेंगे। तो इस तरीके से देखिएगा हम हर एक Karele से सारे बीज को निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा हमने सभी करेलों से बीज को निकाल लिया है और सभी Karele देखिएगा इस तरीके से हमने अंदर से खाली कर लिए हैं। तो चलिए अब इन करेलों के ऊपर हम नमक डालेंगे। तो यहाँ पर नमक हमें अच्छे से डालना है जिससे कि Karele के अंदर तक और बाहर अच्छे से नमक लग जाए। तो देखिएगा इस तरीके से हम नमक को Karele के अंदर और बाहर अच्छी तरीके से कोट करेंगे। ये देखिएगा इस तरीके से अपनी उंगलियों की हेल्प से हम एक एक Karele के ऊपर अच्छे से नमक को लगाएंगे। नमक जो है वो कड़वाहट को दूर करता है। नमक लगाकर हम इनको आधा घंटे के लिए रखेंगे। अगर आपके पास टाइम है तो इसको एक से दो घंटे के लिए भी रख सकते हैं। अगर टाइम नहीं है तो इसको कम से कम आधा घंटे के लिए तो हमको रखना ही है। और अब देखिए ये जो Karele के छिलके हैं इनमें भी हमको अच्छे से नमक को डालना है और मिक्स करना है और दोनों चीज़ों को हम कम से कम आधा से पौन घंटे के लिए रख देंगे। और यहाँ पर देखिएगा करेलों को रखे हुए आधा घंटा हो गया है और करेलों ने काफ़ी पानी को रिलीज कर दिया है। ये देखिएगा इस तरीके से जब हम इसको निचोड़ रहे हैं तो इसमें से कितना पानी निकल रहा है। तो सभी करेलों को हमें इसी तरीके से अच्छे से निचोड़ना है। तो एक एक करके हम सभी करेलों को इस तरीके से निचोड़ लेते हैं। ये देखिएगा कितना पानी इसके अंदर से निकल रहा है।
तो यहाँ पर देखिएगा, इतना पानी करेलों से निकला है। और ये देखिए जो Karele के छिलके हैं, इनको भी हम निचोड़ लेंगे। और ये देखिएगा, इनमें से भी कितना पानी रिलीज़ हो रहा है। जितना पानी इनमें से निकलेगा, उतने ही ज़्यादा इनकी कड़वाहट कम होगी। तो सभी छिलकों को हम इसी तरीके से निचोड़ लेंगे। और अब देखिएगा, गैस पर कोई भी कढ़ाई या पैन रख लेंगे और उसमें हम यहाँ पर दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और उसको अच्छे से गर्म कर लेंगे। और अब तेल भी हमारा बहुत ही अच्छे से गर्म हो गया है तो ये देखिएगा, इस तरीके से हम एक एक Karela कढ़ाई में डालेंगे और सभी करेलों को हमें फ्राई करना है। इनको हमें अलटते पलटते हुए अच्छे से फ्राई करना है। जब तक Karele चारों तरफ़ से अच्छे से गोल्डन कलर के फ्राई ना हो जाएँ, जब तक हम करेलों को देखिएगा इस तरीके से अलटते पलटते हुए फ्राई करेंगे। और अब देखिएगा Karele हमारे चारों तरफ़ से बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं। ये देखिए तो अब सभी करेलों को हम कढ़ाई से निकाल लेंगे और निकालने से पहले देखिएगा हम इस तरीके से इनको साइड से रखेंगे क्योंकि इनके अंदर जो तेल भरा होगा वो सब साइड से निकल जाएगा। तो चलिए सभी करेलों को हम कढ़ाई से निकाल लेंगे। और अब देखिएगा कढ़ाई में जो तेल बचा है उसी तेल में हम एक चम्मच जीरा डालेंगे और जीरे को अच्छे से चटकने देंगे और साथ में इसमें एक चौथाई चम्मच हम हींग डालेंगे। हींग हमारे डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा होता है और इससे टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। और अब देखिएगा जो हमने Karele के छिलके निचोड़ कर रखे थे उनको भी हम तेल में डाल देंगे और इनको भी हमें अच्छे से फ्राई करना है। इन्हें फ्राई करने से जो इनके अंदर थोड़ा बहुत भी बचा हुआ कड़वापन होगा वो भी निकल जाएगा। तो इनको भी हमें अच्छे से फ्राई करना है। ये देखिएगा इस तरीके से एक से दो मिनट के लिए हम इनको फ्राई करेंगे। ये देखिएगा जब तक कि इनका कलर थोड़ा सा डार्क ना हो जाए जब तक हम इनको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा हमारे Karele भी अब अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं। ये देखिएगा। तो इस टाइम पर हम इसमें प्याज डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने तीन बड़े साइज़ की प्याज को देखिएगा कद्दूकस कर लिया है। आप चाहें तो बारीक बारीक काट कर भी ले सकते हैं। और प्याज को भी अब हम अच्छे से भूनेंगे। ये देखिएगा हमें प्याज को सॉफ्ट होने तक अच्छे से भूनना है। तो प्याज को हमें यहाँ पर ज़्यादा नहीं भूनना है। प्याज हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और उसका हल्का सा कलर चेंज हो जाए जब तक ही हम प्याज को भूनेंगे। करेलों के अंदर प्याज का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और इससे जो Karele का कड़वापन है वो भी दूर होता है। तो यहाँ पर देखिएगा प्याज भी हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है और इसका कलर भी हल्का हल्का चेंज हो गया है। तो इस टाइम पर हम इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। सबसे पहले हम इसमें एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच भरकर इसमें तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और अब इसमें डालेंगे दो चम्मच भरकर धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे और स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालेंगे। और अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच भरकर कुटी हुई सौंफ। सौंफ डालने से करेलों में बहुत ही अच्छा सा एक फ्लेवर आता है, बहुत ही ज्यादा टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। तो सौंफ को आप इसमें बिल्कुल भी स्किप ना करें, सौंफ जरूर डालें। और अब इसमें डालेंगे दो चम्मच भरकर हम आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर डालने से जो Karele का कड़वापन है वो भी दूर होता है और Karele में बहुत ही अच्छा सा एक टेस्ट आता है। आमचूर की जगह पर आप अगर आपके पास कच्चा आम हो तो आप वो भी डाल सकते हैं, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और अब सभी मसालों को हम मिलाते हुए दो मिनट के लिए भूनेंगे। फ्रेंड्स, मेरे बताए तरीके से जब आप भरवा करेले बनाएँगे ना तो ये बिल्कुल भी कड़वे नहीं लगेंगे, इस बात की मैं गारंटी लेती हूँ। और बड़े तो क्या बच्चे भी मांग मांग कर खाएंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होते हैं। इस तरीके से जब आप ये Karele बनाते हैं तो ये जल्दी से ख़राब भी नहीं होते हैं। आप इनको आठ दिन तक फ्रिज में रखकर आराम से यूज़ कर सकते हैं और कहीं ट्रैवल के लिए भी एकदम बेस्ट रेसिपी है। आप इसे पूरी के साथ, पराठे के साथ या रोटी के साथ किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा हमारा मसाला भी बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गया है। तो पहले हम मसाले को अच्छे से ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा हमारे Karele भी फ्राई हो गए हैं और मसाला भी हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है। तो चलिए अब हम करेलों के अंदर मसालों को भरते हैं। तो ये देखिएगा इस तरीके से हम एक एक karela लेंगे और मसाले को देखिएगा इस तरीके से हम Karele के अंदर भरेंगे। तो आप हाथ से भी भर सकते हैं या फिर चम्मच से भी भर सकते हैं। इस तरीके से मसाले को अच्छे से दबाते हुए हमें Karele के अंदर मसाले को भरना है। ये देखिएगा इस तरीके से हम मसाले को अच्छे से Karele के अंदर भरेंगे। तो सभी करेलों के अंदर देखिएगा हमें इस तरीके से मसालों को भरना है। मसाले को हमें अच्छे से भरना है। तो चलिए पहले हम सभी करेलों में इसी तरीके से मसाले को भर लेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा हमने करेलों के अंदर मसालों को अच्छे से भर लिया है और ये देखिएगा हमने बहुत ही अच्छी तरीके से करेलों के अंदर मसाले को भरा है। तो यहाँ पर देखिएगा हमारे मसालेदार भरवा Karele बनकर एकदम तैयार हो चुके हैं। तो यहाँ पर देखिएगा गैस पर हमने एक पैन रख लिया है और पैन में हमें सिर्फ़ दो चम्मच सरसों का तेल डालना है और तेल को अच्छे से गर्म करना है। तो चलिए पहले हम तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। और अब तेल भी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है तो हम एक एक करके देखिएगा सभी करेलों को पैन में एडजस्ट कर देंगे। ये देखिएगा इस तरीके से हमने एक एक करके सभी करेलों को पैन में लगा दिया है और दो मिनट के लिए देखिएगा हम इनको इस तरीके से अलटते पलटते हुए चलाते हुए फ्राई करेंगे। तो इस तरीके से देखिएगा हम इनको हिलाते हुए आप चम्मच से भी चला सकते हैं और इनको चारों तरफ़ से हम अच्छे से सेक लेंगे। और अब देखिएगा इनको सेकते हुए दो मिनट हो गए हैं तो ये करेलों का थोड़ा सा मसाला बचा था, इनको भी हम पैन में डाल देंगे और करेलों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिएगा इस तरीके से हम इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और एक मिनट के लिए और सभी चीज़ों को भूनेंगे। तो इस तरीके से देखिए इनको अलटते पलटते हुए हम दो मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे और यहाँ पर हमारे Karele भी बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हो गए हैं। तो चलिए अब इनको हम गैस से उतार लेंगे और थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और उसके बाद इनको सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की बनाई मसालेदार भरवा करेले की रेसिपी थोड़ी सी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और जो चैनल पर पहली बार आए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। Thank you.